लद्दाख में टैंक अभ्यास के दौरान हादसे की खबर सामने आ रही है। जानकारी के अनुसार केंद्र शासित प्रदेश में नदी पार करने के लिए टैंक अभ्यास के दौरान अचानक जल स्तर बढ़ गया। इससे दुर्घटना हो गई है। इस हादसे में सेना के पांच जवानों के लापता होने की सूचना दी गई है और बचाव अभियान अभी चलाया जा रहा है। अधिकारियों का कहना है कि शनिवार तड़के सुबह लद्दाख के न्योमा चुशुल इलाके में वास्तविक नियंत्रण रेखा यानी कि LAC के पास टी सेवेंटी टू टैंक में सवार होकर नदी पार करते समय सेना के पांच जवान बह गए। उन्होंने बताया कि ये हादसा लेह से 148 किलोमीटर दूर मंदिर मोड़ के पास रात करीब एक बजे एक अभ्यास के दौरान हुआ है। नदी पार करते समय अचानक बाढ़ आ गई। इसके कारण टी सेवेंटी टू टैंक डूब गया, जिसमें पांच जवान सवार थे। बचाव अभियान शुरू कर दिया गया है। आपको बताते चलें कि केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख में भारतीय सेना के जवानों के साथ एक बड़ा हादसा हुआ है। सेना के जवान लद्दाख के Daulat Beg Oldie इलाके में नदी पार करने का टैंक अभ्यास कर रहे थे और इस दौरान अचानक से नदी का जल स्तर बढ़ गया, जिसके चलते सेना के पांच जवानों के बहने की अभी जानकारी सामने आ रही है। भारतीय सेना के जवानों के साथ ये हादसा चीन के साथ लगने वाली सीमा यानी कि वास्तविक नियंत्रण रेखा LAC के पास हुआ है। Daulat Beg Oldie काराकोरम रेंज में स्थित है, जहां सेना का बेस मौजूद है। मिली जानकारी के अनुसार बात करें तो अधिकारियों का कहना है कि लद्दाख में LAC के पास अचानक आई बाढ़ में सेना के पांच जवान बह चुके हैं। बता दें कि सेना का टैंक नदी के एक गहरे हिस्से को पार कर ही रहा था, तभी वहां पर अचानक फंस गया। इस दौरान अचानक बड़े स्तर के चलते उसमें पानी भर गया, जिससे जवान बह गए। फिलहाल सर्च ऑपरेशन शुरू हो चुका है। यहाँ ये बात स्पष्ट करना जरूरी है कि घटनास्थल पर कोई झड़प नहीं हुई है। रक्षा अधिकारियों ने बताया है कि हादसे के समय टैंक में सेना के पांच जवान मौजूद थे। इसमें एक जेसीओ और चार जवान शामिल हैं। एक जवान को लोकेट कर लिया गया है, जबकि बाकी के अन्य चारों की तलाश अभी जारी है। हादसे का शिकार हुआ टैंक भारतीय सेना का टी सेवेंटी टू टैंक था। भारत के पास दो हज़ार से भी ज्यादा टी सेवेंटी टू टैंक है। भारतीय सेना इन टैंकों का इस्तेमाल लंबे समय से कर रही है और हादसे के समय वहां पर भी कई और टैंक मौजूद थे। आपको बता दें कि लद्दाख के दौलत बेग ओल्डी इलाके में टैंकों के साथ अभ्यास के दौरान नदी का जलस्तर बढ़ गया। इस दौरान सेना के पांच जवानों के बह जाने की जानकारी फिलहाल सामने आ रही है। रक्षा अधिकारियों का कहना है कि शुक्रवार को लद्दाख में टैंक को नदी पार कराया जा रहा था। ये रूटीन एक्सरसाइज थी। इसी बीच अचानक नदी में सैलाब आ गया और सेना के पांच जवान इस सैलाब में बह गए। इस हादसे में कुछ जवानों के घायल होने की भी सूचना सामने आई है। Video desk, Amar Ujala dot com.
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।